खबर लखिमपूर खेरी से मामूले विवायद में महिला की हत्या लखिमपूर खेरी जिले में उस वक्त संसनी फैली जब बच्चों के आपस में हुए विवायद को लेकर जम कर लाठी डंडे चले मौके पर एक महिला की दर्दनाक मौत हुई कई लोग गंभी रुप से घायल हुए जिसके बाद सूचना पर पहुँची पुलिस ने घायलों को इस्थानी स्वास्त केंदर में भर्ती करवा कर शफ को कबजे में लेकर जांच परताल में जुट गए जानकारी की माने तो पूरा मामला जिले के कोतवाली मुहम्मदी शेतर के ग्राम बगरेठी का है जहां पर बीती शनिवार की देर रात गाउन एवासी विभास सिंग का उनके पडोस में रहने वाले से बच्चों को लेकर हुए मामुली विवाद हो गया विवाद होने के बाद दोनों पक्ष में जमकर मार पीठ हुई जिसके बाद कोई बात कोई दौरान दूसरे पक्ष के लोगों ने विभास सिंग और उसके परिवार पर लाठी डंडों से हमला किया मौके पर ही विभा सिंग की पतनी नर्वीर सिंग की दर्दनाक मौत हुई पुत्र शिवा सिंग अमन सिंग भाई शूरवीर सिंग नवीन सिंग गंभी रूप से घायल हुए आरोपियों के खिलाफ मुकदमा पंजिकरत कर कारवाई में जुट कई है पुलिस मुहमदी पुलिस की कारिशयली पर उठ रहे हैं सवालिया निशान हम अश्पसर हमारा सरकारी अस्पाताल कोई नहीं ले आया वगरेठी से मुझ लेकर आई हमर अस्पाताल साहता की किस समय की घटना ही है इसाम की है घर में ही घर में ही है कौन कौना के आपके मुला कर दिया तो किसने कर दिया राम कुमार के लड़के थे सुनने के लड़के थे मुनक के भी थे उनके भाई जो कुमार किसन कुमार नाम से फुकारे जाते है तो कैसे घर में घुसा है कैसे आपने बचाओ अगरा नहीं किया आपने बचाओ अगरा दरवारे पर जान से मार दिया हम लोगों को लाठी तंडा चार्ज कर दिया जर्दा मठेर सब कुछ चला दिया हम लोग बेखोस हो गए फिर यहां कॉलिस एसी कॉन लेकर आया यहां तो पूलिस लेकर आई चले ठीट खबर भारत वर्श के लिए लखीमपूर खीरी से संजर आठोर की रिपोर्ट